सोलन नगनिगम के एक शित्र में बीते कई दिनों से पानी की कमी चल रही है जिसका मुख्यकारण गिरी नदी से पानी का सही से सप्लाई ना होना बताया जा रहा है जानकारी के अनुसार सिर्मार जिरा में बिजली के लोग वर्डेज के चलते यह समस्या उत्मन हो रही है उन्होंने कहा कि उन्होंने सिर्मार जिला के संबंधित अधिकारियों से इस बारे में बात की है वह करीब एक सब्ता तक यह पानी की कमी रह सकती है हालांकि दोनों जिलों के अधिकारियों से समान जस्ते स्थापित किया जा रहा है मुझवल हिमाचल के लिए सोलन से अमरप्रेट सेंग पुंज की रिपोर्ट कि अगर एक दिन भी कट लगता है तो एक हफते के लिए हमारा पानी डिस्टर्ब हो जाता है तो अभी जो है मेरी राजिकर्ड में जो गोड़ा में जो एक्सियन बैठते हैं उनसे भी बात हुई है तो उन्होंने यह कहा है कि जो यह वोल्टेज का इश्यू है वह इस वज़ इसमें से जो है राजगड को और ओजगड को जो सप्लाई देना शुरू कर दिया है जिस वज़ा से वोल्टेज का काफी इश्यू बढ़ गया है आज हमने कट लगाया है क्यूंकि पानी की स्टोरेज हमारे पास नहीं है पिछले कल भी पांच लाख गैलन पानी था आज हम अब हम दूसरे दिन देते हैं तो एक दिन छोड़के तभी हमने ये सिस्टम रखा हुआ है अभी तो हमारे पास साड़े ग्यारा लाग गैलन है जिसकी वज़ा से वो पानी का प्रेशर नहीं बनेगा तो लोगों तक वो पानी प्रोपर नहीं पहुंच पाएगा तो इसलि